नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, हाजिर हूं आपके सामने Gurumantra with Daati Maharaj के यूट्यूब के चैनल पर आपका अपना प्रोग्राम success की और शुभाक्षर को लेकर एस के आर यानी सदा खुश रहो। 17 जनवरी 2022 सोमवार का दिन कि आज की मैं success की और शुभाक्षर आपको बताऊंगा। और साथियों, ये अद्भुत अद्भुत उपाय है। लोग मेरे को फोन करते साहब मेरा काम नहीं चल रहा, लोग कहते साहब नौकरी में सफलता नहीं, परिवार में सुख नहीं, संतान सुख नहीं, शिक्षा में सफलता नहीं। संपूर्ण समस्याओं का समाधान है शुभाक्षर और success की। 24 घंटे के लिए एक उपाय बताता हूं आपको, और ये जो उपाय है वो पूर्णतः प्रकृति से जुड़े उपाय है, कोई ज्यादा मेहनत नहीं करनी। ये सारे उपाय प्राकृतिक वस्तुओं से मैं करा आपको करने के बता, और ऊर्जा का रूपांतरण कैसे हो, ये कला है और ये अद्भुत विधा है भाई। भारतीय सनातन संस्कृति की साधना का अद्भुत उपाय है और ये आपकी किस्मत की चाबी है। आपका व्यापार नहीं चला, इसमें ये सफलता देगी। व्यापार में बाधा आ रही, ये मिटा देगी। नौकरी में कोई परेशानी है, ये आपको सहयोग करेगी। बार बार नौकरी छूट रही है, ये उपाय आपको साथ देगा। लेकिन उपाय निरंतर करना होगा, आज किया कल नहीं, फिर किया, ऐसे नहीं होगा। निरंतर 90 दिन उस, उस उपाय को आप कर दीजिएगा, कोई खर्चा नहीं लग रहा भाई, और ज्यादा टाइम में नहीं। सुबह प्रातःकाल मुश्किल से 4 या 5 मिनट, इससे ज्यादा नहीं। टोटल मैं यदि गलत नहीं हूं तो 4 मिनट 30 सेकंड या 32 सेकंड का एक प्रोग्राम है। बस धैर्य चाहिए, संयम चाहिए और अभ्यास करना होगा। और इस अभ्यास से यत ब्रह्मांड तत् पिंडे, ब्रह्मांड और पिंड का जो तारतम्य बनेगा और ग्रह नक्षत्रों की ऊर्जा आपको प्राप्त होगी और आपकी सारी दर्द, आपकी सारी समस्या का समाधान होगा। अद्भुत है success की और शुभाक्षर प्रोग्राम। बस प्यार, विश्वास, परिपूर्ण समर्पण, धैर्य, संयम, निरंतरता से करना, इसे खंडित नहीं करना, बस इस बात का ध्यान रखना। 24 घंटे का ये प्रोग्राम है और हर रोज मैं दोपहर 2 बजे ये उपाय आपको यूट्यूब के चैनल पर डाल देता हूं, 24 घंटे पहले। मित्रों साथियों, 17 जनवरी 2022 का शुभाक्षर और success की लेकर अब आपके सामने हूं। और इस विषय पर मुझे ज्यादा कहने की जरूरत नहीं है, आप अभ्यास करिए, ये स्वयं अपना आप में ये बता देगा कि मैं क्या लाभ दे सकती है। ये उपाय आपको बताएगा, ये उपाय आपसे बात करेगा, ये उपाय आपके आपका समाधान करेगा साथ। इसमें कोई कहीं आपको तनाव नहीं, आपका लगन क्या है, आपकी दशा क्या है, कौन सा ग्रह कहां बैठा है या ग्रह नक्षत्र की स्थिति क्या, भूल जाए इन सारी बातों को। आप संसार, पूरे संसार में कहीं रहते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। दैनिक गोचर के आधार पर मैंने ये प्रोग्राम बनाया है और ये अद्भुत प्रोग्राम है। पचपन साल की साधना में जीवन रहा है मेरा, और जैन परंपरा, शैव परंपरा, शाक्त परंपरा, इन सारे परंपराओं में विद्वानों का आशीर्वाद मेरे ऊपर आ, और उन विद्वानों का ये अद्भुत प्रसाद है जो आपके मॉलिक्यूलर सिस्टम और आपके मेटाबॉलिज्म सिस्टम को प्रभावित करेगा और अद्भुत रूपांतरण करेगा, सबकॉन्शियस माइंड को एक्टिव करेगा और आपके जीवन में अवश्य लाभ और सफलता मिलेगी। तो शुभाक्षर और success की, तो आज की जो 17 जनवरी 2022 की जो success की है वो आपके सामने है। 17 जनवरी 2022 सोमवार का दिन है और पूरे विश्व में जब भी ये हो, ये उपाय आपको करना चाहिए, क्योंकि मैं पूरे संसार के उन सभी लोगों के लिए कर, बता रहा हूं जो मुझे रेगुलर सुनते हैं। वहां बाहर में ऐसा कोई साधन नहीं होता है, लेकिन ये उपाय करने से फिर कुछ करने की आवश्यकता नहीं होती। विश्वास करो साथियों, अद्भुत, मेरे से बात करने की भी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, अब इतना जरूर चाहता हूं कि यदि आपने ये उपाय शुरू कर दिया है, आपको कैसा लगा, अब उसका कमेंट जरूर चाहिए, जिससे कि दूसरों को आगे बढ़ने का मौका मिले। मेरी मेहनत का फल लोगों को मिले, ऐसा विश्वास मुझे भी है, तो आप कमेंट जरूर करिएगा। तो आज का जो success की है, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सीधे हाथ की हथेली में देसी गाय की 11 बूंद कच्चा दूध ले लीजिए और 11 बूंद कच्चा दूध लेकर 2 से 3 मिनट अपने चेहरे पर मालिश कर दीजिए। कुछ नहीं करना है, गाय का कच्चा दूध लीजिए और अपने चेहरे पर मालिश कर दीजिए, ज्यादा नहीं, 2-3 मिनट धीरे धीरे मालिश करिए और शांति से कहीं शांत भाव से बैठ जाइए, भगवान शिव का ध्यान करिएगा। महादेव इस विधा के दाता है, इस ये जो साधना मैं बताता हूं इसके मालिक महादेव है भाई। महादेव ने कभी सवालों का जवाब नहीं दिया, विधि दी कि विधि करो लाभ मिल जाएगा। 7 मिनट 8 मिनट शांति से बैठिए और उसके बाद जल से अपने मुंह को धो लीजिए। जब आप मुंह धो ले उसके बाद 800 ग्राम कच्चा दूध अपने ऊपर से 7 बार एंटी क्लॉकवाइज उतार कर किसी गरीब निर्धन स्त्री को दान में दे दीजिएगा या फिर कुत्ते को पिला दीजिएगा। आज की success की है और ये उपाय आज आप करके देखिएगा, कैसे भी जीवन की बाधा है, परेशानी है, उसमें राहत महसूस होगी।
आज का शुभाक्षर सोमवार 17 जनवरी 2022 का जो शुभाक्षर है वो अमर वाला अ है। अद्भुत है आज का ये प्रयोग। यदि आपने ढंग से कर लिया तो रास्ते खुल जाएंगे, दरवाजे खुल जाएंगे, आशा की किरण प्रकट होगी, मनोबल बढ़ेगा, आत्मविश्वास बढ़ेगा, कैरियर और कारोबार में सफलता मिलेगी और रुके हुए सारे काम बनेंगे। शुभाक्षर अमर वाला अ है और समय है प्रातः साढ़े सात बजे। कुछ नहीं करना है, एक प्लेन पेपर लीजिए जिसपे कुछ लिखा नहीं हो। आप देखिए आराम से प्लेन पेपर, ना कोई प्रिंट है ना कुछ लिखा है, बस अपनी ऊर्जा को स्पर्श करिए आप और शांत भाव से 17 सेकंड में इस प्लेन पेपर पर लाल स्याही के पेन, पेन से बीचों बीच में अ लिख दीजिए। ध्यान दें, अक्सर पेपर के बीचों बीच में लिखना है। अब इस अक्षर को महसूस करें, अपनी श्वासों में महसूस करें, सबकॉन्शियस माइंड में शुभाक्षर अ को महसूस करें। खुली आंखों से देखें, बंद आंखों से देखें। 17 सेकंड में लिखना है और लिखने के बाद इसे अपने सामने रख दीजिए। अब आप ये शुभाक्षर गति करे अद्भुत तरीके से आपके फलों को देने में तेजी दिखाए, उसके लिए ये थोड़ा सा एक उपाय और है कि आप अपने श्वास को पहले फेफड़ों में भर दीजिए। पूरा श्वास फेफड़ों में भरने के बाद श्वास को आप बाहर छोड़ दीजिए। श्वास बाहर छोड़ दिया। अब आप अपने पेट को अंदर लीजिए, इंडेक्स फिंगर यानी तर्जनी और अंगूठे को पंच आपस में मिलाइए और जहां बिंदी लगाते वहां पर जोर से पंच करिए। और पंच करते समय आपके शरीर का सबसे लोअर पार्ट ऑफ बॉडी है, गुदा स्थान है, उसको संकोचन करके ऊपर खींचिए और यहां से पंच करिए। 17 सेकंड के लिए पंच करना है, छोड़ देना। पुनः 17 सेकंड के लिए पंच करना और गुदा भाग को ऊपर खींचना है और फिर छोड़ देना। ऐसा 4 बार करना है, यानी 1 मिनट 8 सेकंड। जब आप इस प्रयोग को कर रहे हैं, जिस उपाय को कर रहे हैं, आप पंच कर रहे हैं और अपने बॉडी के लोअर पार्ट, अपने गुदा स्थान को संकोच के ऊपर खींच रहे हैं, 17 सेकंड, 17 सेकंड, 17 सेकंड, 17, 4 बार इसको करना है। और इन 17 सेकंड में जो शुभाक्षर अ है वो आपके मानस में गूंजना चाहिए, सबकॉन्शियस माइंड में उतरना चाहिए, अपनी चेतना के साथ इस शुभाक्षर को लेना है। तत्पश्चात अब आप पुनः 17 सेकंड के लिए ये जो अक्षर है अ, लॉ ऑफ विजुअलाइजेशन, परिपूर्ण चेतना और समर्पण के साथ इस शुभाक्षर को 17 सेकंड खुली आंखों से देखना है, 17 सेकंड बंद आंखों से देखना है, 17 सेकंड खुली आंखों से देखना है और 17 सेकंड बंद आंखों, मैंने 4 बार 17 सेकंड, 17 सेकंड, 17 सेकंड। मित्रों, इस शुभाक्षर को उतर जाने दीजिए अपनी चेतना के साथ और फिर देखिए कि कैसे आपकी जीवन की बाधाएं दूर होती, कैसे आपके जीवन के कष्ट मिटते हैं। ये 17 सेकंड का ये प्रोग्राम। उसके बाद 1 मिनट 8 सेकंड का एक चरण है। मैंने कहा नहीं सुबह सुबह ये 4 से 5 मिनट मुझे देना है और लगातार 90 दिन देना है। ये दर्द आपके पास तो दवा है अद्भुत ये शुभाक्षर और success की, और है समस्या आपके पास तो समाधान है ये success और शुभाक्षर की। अद्भुत है, बदल देगी आपकी जीवन की दशा और दृष्टि की। हर रोज सुबह पांच, 4 से 5 मिनट जो भी समय है आप दीजिए और अपने लिए दीजिए। ग्रह गोचर के आधार पर बनाया गया ये उपाय आपकी जीवन की दशा में अद्भुत रूपांतरण, आपके मॉलिक्यूलर सिस्टम को चेंज कर देगा, आपके मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म सिस्टम को चेंज करेगा। आपके बाद जो आपको परेशानी क्यों आई है उस परेशानी में जड़ में जाकर उस परेशानी को मिटाकर आपके जीवन में खुशियां लेकर आएगा। 1 मिनट 8 सेकंड का ये प्रोग्राम है और अब आपको इस प्रोग्राम के 3 चरण, इस उपाय के 3 चरण आपको करना, कुछ नहीं करना है आप। आप, आप पहली अंगुली देखिए, इस पहली अंगुली को अंगूठे की जड़ में और अनामिका और मध्या पर, मध्यमा पर अंगूठा, ये मृत संजीवनी मुद्रा है। आज का जो मुद्रा है वो मृत संजीवनी मुद्रा है। पुनः देखिए, पहली अंगुली अंगूठे के जड़ में और अनामिका और मध्यमा पर अंगूठा, ये मृत संजीवनी मुद्रा है। आप ऐसे भी रख सकते हैं, आप ऐसे भी रख सकते हैं और आप सीधा भी, बस आपका मेरुदंड सीधा होना चाहिए, तनाव नहीं, रिलैक्स माइंड। और इस मुद्रा में 1 मिनट 8 सेकंड, मुद्रा यही लगी रहे, 1 मिनट 8 सेकंड आपका ये प्रोग्राम है। पहला राउंड 17 सेकंड होगा कि आप श्वास को धीरे धीरे भीतर लीजिए। 17 सेकंड के अंदर श्वास को भीतर लेना है और जब श्वास भीतर आए तो शुभाक्षर अ आपकी चेतना के साथ रहना चाहिए। अब 17 सेकंड जो श्वास आपने भीतर लिए वो फेफड़ों में रोकना है, छाती में रोकना है। जब श्वास छाती में रुके तो आपकी चेतना के साथ ये शुभाक्षर अ रहना है। अब आप 17 सेकंड में धीरे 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 श्वास को छोड़ना है और जब श्वास छोड़ रहे हैं तो शुभाक्षर अ आपकी चेतना के साथ रहे। आपने श्वास पूरी छोड़ दी, अब न श्वास लेना है न छोड़ना है, श्वास को बाहर रोक के रखना है 17 सेकंड के लिए। और जब 17 सेकंड के लिए श्वास बाहर हो तो चेतना शुभाक्षर अ के आसपास रहे। ये 4 चरण है। 17 सेकंड श्वास लिए, 17 सेकंड श्वास को रोके, 17 सेकंड में श्वास को छोड़ा, 17 सेकंड श्वास बाहर रुकी रही। अ जो शुभाक्षर है वो आपकी चेतना के साथ, यानी 1 मिनट 8 सेकंड के लिए श्वासों के झूले पर शुभाक्षर अ को झुलाना है, पहला चरण। ऐसे आपको 3 चरण करना है सुबह सुबह।
मित्रों साथियों, दिन में कर लेंगे छह बार तो सोने में सोगा, और नहीं भी करे तो कोई दबाव नहीं, लेकिन रात्रि सोने से ठीक दस मिनट पहले जब आप सुबह इस प्रोग्राम को कर लें तो करने के बाद ये जो शुभाक्षर अ है इसको मोड़ करके किसी लाल थैली की पोटली बना दीजिए, उसमें डालकर अपने पास दिन भर ये शुभाक्षर आपके पास रहना चाहिए। इस बात का ध्यान जरूर रखें। शाम को जब सोने से ठीक दस मिनट पहले एक मिनट आठ सेकंड का चरण होता है, हमने सुबह तीन किया, अब सोने से पहले नौ चरण करना है। मैंने जब इस साधना को शुरू किया तो थ्री सिक्स नाइन, यानी मैं सुबह सूर्योदय से ठीक कुछ देर बाद सात, सवा सात, साढ़े सात बजे करता था, दोपहर में डेढ़ बजे के आसपास करता था और रात्रि में सोने ठीक दस मिनट करता था। साथियों, कुछ दिनों के बाद जीवन में अद्भुत रूपांतरण हुआ, जीवन बदलने लगा, भीतर में संतुलन आने लगा, प्रेम प्रकट हुआ, निश्चलता आई, कष्ट मिटने लगे और बाधाओं से मुक्ति मिली और जीवन सहज और संतुलन होने लगा। रात में ये नौ चरण करना है। एक चरण अड़सठ सेकंड यानी एक मिनट आठ सेकंड का है, नौ चरण करना है। तत्पश्चात जो ये शुभाक्षर जो थैली है अपने सिर के ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज सात बार उतारना है और जहां आप सो रहे हैं तकिए के नीचे रख दीजिएगा। प्रातःकाल उठ करके नित्यक्रम स्नान उपरांत सूर्य उदय से ठीक बारह मिनट पहले ये जो शुभाक्षर अ है उसको बीचों बीच ऐसे फाड़ देना है। आप ऐसे फाड़ दीजिए और इसे तालाब या बहते पानी में प्रवाह कर दीजिए या कहीं ऐसी जगह वीराने में जहां ये किसी के पैरों में नहीं आए, पेड़ के नीचे गाड़ दीजिए। ध्यान रखना मित्रों, यदि आज आप नहीं कर सकते उसको आप अपने पूजा स्थान में रख दीजिए। जब आपको मौका मिले इसे बहते पानी में प्रवाह करना या तालाब में प्रवाह करना उत्तम माना गया है। ये पैरों में नहीं आना चाहिए, कचरों में नहीं जाना चाहिए और जलना नहीं चाहिए। इस पेपर का इस बात का ध्यान रखिएगा। अद्भुत उपाय है, सफलता जरूर देगा, करना आपको पड़ेगा। मैंने वो बताया है जो मैंने खुद किया है और इसका लाभ मैंने लिया है, वो मैंने आपके सामने रखा है। लेकिन साथियों, ये जो उपाय है, ये जो विधि है, ये जो प्रक्रिया है, इसमें मेरा कोई अधिकार नहीं। ये संतों का प्रसाद है, ऋषियों का प्रसाद है, इसमें मेरा कुछ है तो अनुभव है और अनुभव मेरा भी है और वे लोग जो मेरे साथ इस विधि को अपनाए उन सबका अनुभव है और उन्हें लाभ मिला। मुझे लगा कि राष्ट्र के लोगों को बताना चाहिए, मैंने आपको बताया। मानो न मानो आपकी मर्जी, हाँ दावा मेरा नहीं कि इसको मैंने बनाया। ऋषियों को प्रणाम है कि एक से एक विधि जीवन को कैसे संतुलन की करें हमको बताई, बस हमें करना होगा। लेकिन ये हथेली में सरसों नहीं उगाता भाई, और दो चार दिन में कोई चमत्कार हो जाए ऐसी कोई बात इस उपाय में नहीं। हाँ, निरंतरता रही और 45 दिन और 90 दिन आपने कर दिया तो पीछे मुड़कर देखने की जरूरत नहीं होगी। ये आपकी रूट लेवल पे जाकर काम करेगा कि प्रॉब्लम क्यों है।
प्रॉब्लम क्यों है, उस प्रॉब्लम की जड़ को खत्म करके आपके जीवन में संतुलन ले आएगा। फिर भी मेरे से कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूं। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनि भगवान के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण।